दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक WordPress Website पे कमेंट डिसेबल करना सीखेंगे। उसके लिए सबसे पहले तो मैं आ जाता हूँ एक वेबसाइट पे जिस पे कि मुझे अपना कमेंट डिसेबल करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें आना होता है सेटिंग्स में, उसके बाद हमें आना होता है डिस्कशन पे। डिस्कशन पे जैसा कि आप देख सकते हो मैं सेटिंग्स के बाद डिस्कशन पे क्लिक कर दिया हूँ, ये डिस्कशन हमारा खुल गया। अब इस सेटिंग्स में आपको यहाँ पे बस ये जो तीसरा पॉइंट होता है डिफ़ॉल्ट पोस्ट सेटिंग्स कि आप देख सकते हो इस हेडिंग के अंदर ये allow people to submit comments on new post, इसको आपको बस सिंपल सा डिसेबल करना है। इससे क्या होगा कि आपके जो नए पोस्ट आप पब्लिश करोगे उस पर कमेंट डिसेबल रहेगा ऑटोमेटिकली। आपके जो पुराने पोस्ट हैं उन पर कमेंट डिसेबल नहीं होंगे, उनको आपको मैनुअली डिसेबल करना पड़ेगा। अगर आपको ऑटोमेटिकली डिसेबल करना है बिना किसी मेहनत के इंडिविजुअली अपने सारे पोस्ट पे जाके, तो आप उसके लिए plugin का एक यूज़ कर सकते हो। आपको अगर नहीं पता वो कैसे यूज़ होता है तो आपको उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के, आप वहाँ से देख सकते हो कैसे होता है डिसेबल। तो यहाँ पे मैं सिंपल से आके इसको सेव कर देता हूँ। ये जैसा कि हम देख सकते हैं ये सेटिंग्स हमारा सेव हो गया है। हम चलते हैं पोस्ट में। पोस्ट में तो ये जितने हमारे पुराने पोस्ट हैं, अगर ये पहले खुल जाएं, टाइम ले रहा है थोड़े खुलने में। जैसे कि हमारे जो पुराने पोस्ट हैं, अगर मैं इनको खोलूँगा, मैं इनको खोल दे रहा हूँ, जैसे कि मैं इसमें नीचे चलता हूँ सबसे पहले, तो ये आप देख सकते हो कमेंट मैंने ऑफ़ किया हुआ है, फिर भी इस पोस्ट में कमेंट दिख रहा है, क्योंकि ये पोस्ट पहले से ही पोस्टेड है तो इसमें कमेंट दिख रहा है, क्योंकि हमने अब जब ऑफ़ किया है कमेंटिंग तो वो न्यू पोस्ट पे ऑफ है, पुराने पोस्ट पे नहीं ऑफ है। आप देख सकते हो इस वाले पोस्ट में भी है, इनमें हमें इंडिविजुअली जाके ऑफ करना पड़ेगा। अगर मैं एक नया पोस्ट जनरेट करता हूँ, यहाँ पे ऐड न्यू करके ही, यहाँ पे आप, यहाँ पे मैं आपको साइड में दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये अलाउ कमेंट्स डिसेबल है और अलाउ पिंग बैग्स भी डिसेबल है। अगर मैं इसे पब्लिश करूँगा तो इस पर कमेंट कुछ भी नहीं रहेगा, कुछ भी कमेंट नहीं रहेगा इस पर, नीचे कमेंट बॉक्स डिसेबल रहेगा। हमें इन पोस्ट पे अगर डिसेबल करना है तो हमें इनमें मैनुअली डिसेबल करना पड़ेगा। जैसे हमारे जो पब्लिश्ड हैं पोस्ट, मैं दो चार पोस्ट पे आपको करके दिखा दे रहा हूँ। अगर आपको ऑटोमेटिकली डिसेबल करना होगा अपने पुराने पोस्ट पे, या आपकी बहुत बड़ी वेबसाइट होगी, आपको अगर अपना कमेंट डिसेबल करना है तो आप उसके लिए एक plugin का यूज़ कर सकते हो। आपको उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सिंपल सा आप वहाँ से देख लेना। अभी मैं इसको मैनुअली कर दे रहा हूँ सबको डिसेबल। यहाँ पे आप सबको अपडेट कर देते हैं, सारे पोस्ट हमारे अपडेट हो गए लगभग। आप ऐसे ही सिंपल तरीके से हम अपने सारे पोस्ट पे कमेंट डिसेबल कर सकते हैं। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.